पिछली कड़ी में हमने चर्चा की थी कि किस प्रकार तुर्की अमीरों ने हिंदुस्तानी मुस्लिम अमीरों को परास्त करके खुसरो शाह को मार दिया और दीपालपुर का गवर्नर गाजी तुगलक, Gayasuddin तुगलक गाजी के नाम से दिल्ली का सुल्तान बन गया। Gayasuddin जिस समय दिल्ली के तख्त पर बैठा, उस समय सल्तनत की दशा बड़ी शोचनीय थी। इस कारण नए सुल्तान के समक्ष कई कठिनाइयाँ मुँह बाए खड़ी थीं। इस समय केंद्रीय सरकार के शक्तिहीन हो जाने के कारण दिल्ली सल्तनत छिन्न भिन्न हो रही थी। प्रांतीय गवर्नर तथा हिंदू राजा स्वयं को पूर्ण रूप से स्वतंत्र करने का प्रयास कर रहे थे। पंजाब में जो नव मुस्लिम बस गए थे, वे सदैव षड्यंत्र रचा करते थे और विद्रोह करने के लिए उद्यत रहा करते थे। पंजाब के खोखर जाट अब भी स्वतंत्र होने का प्रयास करते थे। सिंध में भी गड़बड़ी फैली हुई थी और दक्षिणी सिंध लगभग स्वतंत्र हो गया था। गुजरात में भी अशांति फैली थी और वहाँ के गवर्नर स्वतंत्र होने का प्रयत्न कर रहे थे। बंगाल का प्रांत दिल्ली से दूर होने के कारण स्वतंत्र होने का प्रयत्न करता रहता था। राजपूताना के वीर राजपूत भी अपनी खोई हुई स्वतंत्रता को पुनः प्राप्त करने का प्रयत्न कर रहे थे। दक्षिण के राज्य भी धीरे धीरे स्वतंत्र हो रहे थे। Gayasuddin तुगलक की दूसरी सबसे बड़ी कठिनाई सल्तनत की आर्थिक विपन्नता थी। मुबारक खिलजी तथा खुसरो शाह ने राजकोष का सारा धन सेना तथा अयोग्य व्यक्तियों को बांट दिया था। इससे राजकोष बिल्कुल रिक्त हो गया था। अलाउद्दीन के कठोर नियमों के कारण बहुत से किसान खेत छोड़कर भाग गए थे, इसलिए कृषि की दशा भी अच्छी नहीं थी। Gayasuddin ने अपना शासन जमाने के लिए कई कार्य किए तथा नई सुधार योजनाएँ आरंभ की। सबसे पहले Gayasuddin ने आर्थिक सुधारों की ओर ध्यान दिया। जिन लोगों ने राज्य का धन हड़प लिया था, विशेषकर जिन लोगों ने खुसरो से रिश्वत ली थी, उन्हें सारा धन राजकोष में वापस जमा करवाने के लिए बाध्य किया गया।
जिन लोगों ने खिलजी राजवंश की महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार किया था, उन्हें दंडित किया गया। खिलजी राजवंश की महिलाओं में से जो विवाह के योग्य थीं, उनके लिए उचित वर ढूंढकर उनका विवाह कर दिया गया। अन्य महिलाओं को पेंशन देने की व्यवस्था की गई। जिन लोगों ने खुसरो के विरुद्ध Gayasuddin तुगलक की सहायता की थी, उन्हें पदों तथा जागीरों से पुरस्कृत किया गया। सुल्तान ने अपने संबंधियों को भी अनुग्रहित किया। इस प्रकार Gayasuddin तुगलक ने अमीरों तथा अपने संबंधियों को संतुष्ट करके बड़ी सतर्कता के साथ शासन का कार्य आरंभ किया। जिस समय Gayasuddin तुगलक तख्त पर बैठा, उस समय भारत में मुस्लिम जनता की संख्या पहले की अपेक्षा काफ़ी बढ़ चुकी थी। दिल्ली में बहुत से मुसलमान परिवार रहते थे। ये लोग विगत 130 वर्षों में हिंदुओं से मुसलमान बनाए गए थे। इस कारण मुस्लिम प्रजा में धनी एवं संपन्न लोगों की संख्या बहुत कम थी। अधिकांश भारतीय मुसलमान गरीब और दुखी थे। Gayasuddin तुगलक के आर्थिक सुधार दो सिद्धांतों पर आधारित थे, जिनमें से पहला सिद्धांत यह था कि कोई धनी व्यक्ति और अधिक धनी न हो और दूसरा सिद्धांत यह था कि कोई भी निर्धन व्यक्ति इतना दरिद्र न हो कि उसका भरण पोषण भी कठिन हो जाए। राजधानी में व्यवस्था स्थापित करने के बाद Gayasuddin तुगलक ने कृषि सुधारों की ओर ध्यान दिया। क्योंकि गांवों में भी बहुत से हिंदुओं को मुसलमान बना लिया गया था, इसलिए अब मुस्लिम किसान भी पर्याप्त संख्या में हो गए थे। Gayasuddin तुगलक ने इन किसानों के साथ उदारता का व्यवहार किया। राज्य की ओर से भूमि का निरीक्षण करवाकर भूमि कर निश्चित कर दिया गया। मुस्लिम किसानों से उपज का सातवां अथवा दसवां भाग राज्य द्वारा लेना तय किया गया। मुस्लिम किसानों को अनेक प्रकार की सुविधाएँ दी गईं। उन्हें हल बीज के लिए राज्य की ओर से धन दिया गया और सिंचाई के लिए कुएँ तथा नहरें खुदवाई गईं। Gayasuddin तुगलक ने न्याय व्यवस्था में भी कुछ परिवर्तन किए। उसने प्राचीन निर्णयों तथा कुरान के सिद्धांतों के आधार पर एक न्याय विधान बनवाया और तदनुसार न्याय करने की आज्ञा दी।
इस प्रकार Gayasuddin तुगलक दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान बन गया, जिसने न्याय विधान बनवाया। Gayasuddin तुगलक ने सल्तनत के विभिन्न भागों में डाक पहुँचाने की सुंदर व्यवस्था की। डाक वितरण के लिए घुड़सवार तथा पैदल सिपाही लगाए गए, जो डाक लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते थे। प्रत्येक मार्ग पर निश्चित दूरी पर चौकियाँ बनाई गईं, जहाँ पर पत्रवाहक सदैव उपस्थित रहते थे। ये पत्रवाहक एक हाथ में थैला और दूसरे हाथ में लाठी लेकर चलते थे। उनके सिरों पर घंटियाँ लगी रहती थीं। पत्रवाहक दौड़ता हुआ जाता था। घंटी की आवाज़ से अगली चौकी के पत्रवाहक को पता लग जाता था कि डाक आ रही है। Gayasuddin तुगलक अपनी मुसलमान प्रजा के लिए उदार तथा दानशील शासक था। उसने इस्लाम स्वीकार करने वाले परिश्रमशील तथा अध्यवसायी व्यक्तियों को प्रोत्साहन दिया। अति निर्धन मुसलमानों के लिए उसने एक दानशाला की व्यवस्था की, जहाँ फकीरों, भिखारियों तथा जरूरतमंद लोगों की आर्थिक सहायता की जाती थी। सुल्तान Gayasuddin तुगलक ने सेना में भी कई सुधार किए। उसने सैनिकों के साथ उदारता का व्यवहार किया। सेना का वेतन वह अपने सामने बंटवाता था, जिससे धन का अपव्यय न हो। उसने अपनी सेना में योग्य सेनापतियों की अधीनता में हज़ारों नए घुड़सवारों को भर्ती किया। घोड़ों का अच्छी तरह निरीक्षण किया जाता था और उन्हें दागा जाता था। Gayasuddin तुगलक के समय की शासन व्यवस्था हालाँकि मुस्लिम प्रजा के हित के लिए बनाई गई थी, गरीब एवं अमीर मुसलमान के बीच न्याय करते समय समानता के सिद्धांत का पालन किया जाता था। वह अपने कर्मचारियों को अच्छा वेतन देता था। परिश्रमी तथा ईमानदार व्यक्तियों को ऊँचे पदों पर नियुक्त करता था तथा योग्य व्यक्तियों को समुचित पुरस्कार देता था। सुल्तान Gayasuddin तुगलक ने सूबेदारों से राजस्व वसूलने के अधिकार छीन लिए। पुलिस विभाग में भी उसने कुछ परिवर्तन किए। Gayasuddin कट्टर सुन्नी मुसलमान था। डॉक्टर ए एल श्रीवास्तव ने लिखा है कि हिंदुओं के प्रति उसका व्यवहार उदार नहीं था। पूर्ववर्ती सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने हिंदुओं पर जो कर लगाए थे, वे Gayasuddin के समय में भी ज्यों के त्यों जारी रहे। सुल्तान Gayasuddin ने हिंदुओं के नाम यह फरमान जारी किया कि वे पूंजी का संग्रह न करें।
जहाँ मुस्लिम किसान राज्य को अपनी उपज का 10 से 15 प्रतिशत कर दे रहे थे, वहीं हिंदुओं को अपनी फ़सल का 50 प्रतिशत कर के रूप में देना पड़ता था ताकि वे धन संग्रहण न कर सकें। हिंदू प्रजा को लूटना, उनको जबरन मुसलमान बनाना तथा उनके देवालयों को धराशायी करना उसके शासन में भी पूर्ववत बना रहा। युद्ध के समय में वह हिंदुओं के मंदिरों तथा मूर्तियों को विध्वंस करने में लेश मात्र भी संकोच नहीं करता था। इन सब उपायों से Gayasuddin तुगलक ने मुसलमान जनता के आर्थिक एवं धार्मिक जीवन को ऊँचा उठाने का प्रयास किया। अगली कड़ी में देखिए, शहजादे ने सुल्तान को तंबू के नीचे दबाकर मार दिया। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।